आज क्लास टेन के केमिस्ट्री के चैप्टर के तत्वों का आवर्त वर्गीकरण चैप्टर से कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव है जो हम देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखते हैं, कहता है मेंडलीव मेंडलीफ के आवर्त सारणी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया, इस पर विचार करना है कि मेंडलीव के तत्वों के उनके परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम तथा रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। तो कहता है मेंडलीफ ने तत्वों को जो परमाणु द्रव्यमान में आरोही क्रम में जो सजाया है उसके रासायनिक गुणधर्म पर आधार पर वर्गीकृत किया गया है, किया जा सकता है। हाँ, वर्गीकृत किया जा सकता है, तो इसलिए फर्स्ट ऑप्शन जो है सही है। नेक्स्ट है मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी के कुछ रिक्त स्थान छोड़े हैं। हाँ, मेंडलीफ ने अपने आवर्त सारणी में कुछ रिक्त स्थान छोड़े हैं, इसलिए छोड़े ताकि भविष्य में नए जो एलिमेंट आएंगे उस जगह पर उसको व्यवस्थित करने के लिए। तो आपका ये जो दो भी है वो भी सही है। तीसरा कहता है मेंडलीफ ने अपने आवर्त सारणी में अक्रिय गैसों को एक विशिष्ट स्थान प्रदान किया है। तो मेंडलीफ ने अपने आवर्त सारणी में अक्रिय गैस को एक विशिष्ट स्थान प्रदान नहीं किया, इसलिए कि आपका राइट ये जो ये जो तीसरा जो है कथन वो गलत है। तो देखते हैं ऑप्शन, ऑप्शन में कहता है केवल एक एवं दो, केवल दो, केवल दो और तीन, और डी में है वन, टू और थ्री। तो इसके लेके राइट आंसर जो हो जाएगा आपका ए, वन और टू। ठीक है, अब आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता है मेंडलीफ के आवर्त सारणी में उपस्थित कमियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जो मेंडलीफ ने आवर्त सारणी बनाया उसमें क्या कमी था, इस पर कहता है कि विचार कीजिए कि क्या क्या कमी था। वो अपनी आवर्त सारणी में हाइड्रोजन को सही स्थान नहीं दे पाए। हाँ, उसमें ये कमी था कि उन्होंने अपने हाइड्रोजन जो हाइड्रोजन था उनको वो सही श्रेणी में नहीं, सही आवर्त सारणी में नहीं रख सका, क्योंकि हाइड्रोजन और हैलोजन जो था उसमें उसका जो है इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन और परमाणु जो था उसका जो सही से वो एडजस्ट नहीं कर पाया। और नेक्स्ट है तत्वों के, तो ये ऑप्शन जो है उसके हिसाब से ये सही है। तत्वों के समस्थानिक उनकी सारणी आवर्त नियम के लिए चुनौती थे। सही बात है, तत्वों जो था वो समस्थानिक के लिए आवर्त सारणी के लिए एक चुनौती विषयपूर्ण बात था। उनकी सारणी में केवल एक तत्व से दूसरे तत्व की ओर आगे बढ़ने पर परमाणु द्रव्यमान नियमित रूप से बढ़ते हैं, तो ये भी सही है। उनके सारणी में जो है एक तत्व दूसरे तत्व जो है नियमित रूप से द्रव्यमान के रूप से आगे बढ़ रहे हैं। तो आपका उपयुक्त कथन जो है इसमें से तीनों सही है। तो केवल वन और टू, केवल टू, केवल वन थ्री और केवल वन टू थ्री। तो इसके लेकर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड, आधुनिक आवर्ती सारणी के आधुनिक आवर्त सारणी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है, इसमें तत्व कहता है कि आधुनिक जो आवर्त सारणी बनाया गया है उस पर विचार करना और कुछ कथन दिए गए हैं इस पर हम लोगों को समझना और देखना है। इसमें तत्वों के गुणधर्म उनकी परमाणु संख्या का आवर्त फलन होते हैं, तो हाँ होते हैं, इनके आवर्त फलन होते हैं। सेकेंड में दिया है इसमें सात समूह ग्रुप अठारह आवर्त होते हैं, नहीं यह गलत है। तो इसके लेके इस हिसाब से देखेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा केवल वन, केवल टू, केवल वन टू थ्री, तो राइट आंसर है केवल वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि चौथा है आधुनिक आवर्त सारणी के संदर्भ में निम्नलिखित कथन में से कौन सा सही नहीं है। तो देखते हैं कौन सा सही नहीं है। आधुनिक आवर्त सारणी जो बनाया गया वो आवर्त सारणी में जो पॉइंट दिए गए हैं क्या वो सही है, इस पर चर्चा करेंगे। कहने का तात्पर्य यही है कि यह एक ही समूह के सभी तत्वों के संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है, तो ये जो है ये समान नहीं होती है। दूसरा कहता है कि एक ही समूह ग्रुप के सभी तत्वों की संयोजकता इलेक्ट्रॉन संख्या समान होती है, तो सभी जो है एक ग्रुप के सभी तत्वों की संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या समान नहीं होता है, तो इसलिए कि अब आपका जो है ये ऑप्शन जो है गलत हो गया। ठीक है, फिर आगे प्रत्येक आवर्त दर्शाता है कि नए कोश के इलेक्ट्रॉनों से भरा गया है, तो ये भी कोई ज़रूरी नहीं, ये भी आपका रॉन्ग है। आगे आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर परमाणु त्रिज्या घटती है, जबकि समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु आकार बढ़ता है। नहीं, इसके विपरीत होता है, जो ये लिखा है ये उल्टा होता है, ये गलत है। फिर उसके बाद है धात्विक अभिलक्षण आवर्त में बढ़ता है तो समूह में नीचे घटता है, तो हाँ ये सही है। धात्विक अभिलक्षण में जो होता है आवर्त में बढ़ेगा तो समूह में कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा, तो राइट आंसर आपका कथन जो है डी सही है। फिर नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से तत्व धातु और अधातु दोनों गुणधर्म प्रदर्शित नहीं करते। मतलब ये जो दिया गया है गुणधर्म धातु में भी और अधातु में भी प्रदर्शित नहीं करता है। तो दिया गया है boron, silicon, carbon, germanium, iodine. तो थोड़ा सा विचार कीजिए इस पर और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कार्बन और आयोडीन जो है, कार्बन और आयोडीन जो है ये आपका सही है, यानी ऑप्शन नंबर थ्री और फाइव जो धातु और अधातु दोनों के गुणधर्म प्रदर्शित नहीं करते हैं। तो आज तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा यहाँ पे थ्री और फाइव सी में है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एवं सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और सो थैंक यू, धन्यवाद।